तो welcome to R two S two. तो मैं आपके लिए आया हूँ lite os का update जो realme two pro users के लिए है। Lite os है क्या? Lite O S custom stock ROM है जिसकी बैटरी लाइफ है डबल और जो चलने में बहुत स्मूथ है और जिस पर आप गेमिंग भी करोगे तो वो भी आपकी बहुत अच्छी होगी। ऐसा मैं नहीं कहता हूँ, इसको चलाने वाले यूज़र्स कहते हैं सारे। और ये color os का बहुत एक्सट्रीम modified वर्जन है, जैसे आपको चला के लगेगा नहीं कि आपका फ़ोन में कुछ बहुत ज़्यादा बदलाव हुआ है। तो चलिए उससे पहले सबसे पहले मैं अपने डोनेटर्स को thank you बोलूँगा जिन्होंने मेरे इस काम के लिए डोनेट किया और सपोर्ट किया। तो मेरे फर्स्ट डोनेटर हैं doctor Lokman sir for one point one K rupees donation के लिए और and the lovely blessing that you always give to me. तो सर thank you. और मेरे भाई अनुराग को भी thank you और मेरे भाई शाम को भी thank you ऐसे ही दिल से सपोर्ट करने के लिए। आप भी चाहें तो डोनेट कर सकते हो। ये रहा मेरा डोनेटिंग का एड्रेस, सारे अवेलेबल दिख रहे हैं आपकी स्क्रीन पे। और अगर आपसे डोनेट नहीं होता है तो बस इस चैनल को आपको कर देना सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ इसको इंस्टॉल करने का तरीका। तो इसके लिए आपका फ़ोन होना चाहिए अनलॉक और साथ में आपके फ़ोन में होनी चाहिए custom recovery install, R two X two recovery या फिर T W R P recovery. तो अगर आपका फ़ोन अनलॉक नहीं है और आपके फ़ोन में रिकवरी इंस्टॉल नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दे दी है अनलॉक करने के लिए, तो वहाँ से आप पहले अनलॉक कर लेना, अपने फ़ोन में रिकवरी इंस्टॉल कर लेना pie की। तो चलिए अगर आपने कर लिया हो अनलॉक तो मैं आपको बता हूँ। तो I hope आपने सारी lite os की फ़ाइल download कर ली होगी डिस्क्रिप्शन से। तो बस आपको अपने फ़ोन को कर देना शट डाउन, फिर करना आपको रिकवरी मोड, वॉल्यूम डाउन और पावर की से। ऐसा आपको फास्ट फूड मेन्यू नज़र आएगा, वॉल्यूम डाउन की दबानी है आपको, रिकवरी मोड नज़र आएगा, यहाँ से आपको पावर की दबा देनी है ताकि आपका फ़ोन रिकवरी में बूट हो जाए। अब सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने फ़ोन का बैकअप आपको ले लेना है। बैकअप is must, क्योंकि अगर आपका फ़ोन कुछ ब्रिक होता है किसी वजह से तो बैकअप से आप रिस्टोर कर सको। तो अपने फ़ोन का पहले पूरा बैकअप क्रिएट कर लेना, ये ज़रूरी चीज़ है, ठीक है, इसे मत भूलना। स्वाइप करके मैं बैकअप अपने फ़ोन को पूरा ले लूँगा, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है आपको, गो बैक पे क्लिक करना है। नीचे दिख रहा है इसका बैक वाला जो बटन है की का, यहाँ से बैक कर देना है आपको सिंपली। अब आपको पहले वाइप करना है अपने सिस्टम को, एडवांस वाइप पे क्लिक करना है, दिख रहा है आपकी स्क्रीन पे। यहाँ से आपको डाल्विक आर्ट केस इसको भी टिक कर देना है, सिस्टम को भी टिक करना है, वेंडर को भी टिक करना है, डेटा को भी टिक करना है और कैश को भी टिक करना है। और इसको स्वाइप करके आपको वाइप कर देना है ताकि ये फॉर्मेट हो जाए।
तो ये हमारा कंप्लीट फॉर्मेट हो चुका है। अब हमने जो फाइल download करी थी lite os ROM की, और जितनी भी मिसिंग फाइल थी मतलब ऐप्स वगैरह थे, तो अब हमको उनको इंस्टॉल करना है, ठीक है। अब हम जाएंगे जहाँ हमने कॉपी किया था अपना lite os ROM, वहाँ उसको हम लोकेट करेंगे। तो जो हमारा lite os का ROM है इसको हम क्लिक करेंगे और स्वाइप टू इंस्टॉल फ्लैश होना स्टार्ट हो जाएगा। तो थोड़ा अब थोड़ा इसमें टाइम लगेगा, कम से कम पाँच मिनट टाइम लग जाएगा इसको इंस्टॉल होने के लिए। और ये ROM आपको बोलेगी लाइक एंड सब्सक्राइब के लिए, तो आप ये दोनों बटन दबा देना, आगे मैं नहीं जानता क्या हो फिर, ठीक है। तो must subscribe and must like. थोड़ा इंतज़ार करना है बस, और कुछ नहीं। तब तक अपने फ़ोन को निहार लेना थोड़ा बहुत, जैसे मैं निहार रहा हूँ। तो ये कंप्लीट हो जाएगा। अब मुझे क्या करना है, गो बैक पे क्लिक करना है। अब मैं जो मिसिंग पैकेजेस रहते हैं वो इंस्टॉल करूँगा, तो उसकी भी लिंक मेरे xda post पे आपको देखने के लिए मिल जाएगी, ठीक है। तो जैसे मान लो अगर मेरा कुछ जेस्चर वगैरह मिसिंग है तो मैं इसको ROM से के साथ इंस्टॉल कर लूँगा। तो मुझे नाइट सील्ड चाहिए तो बस मैं उसी को इंस्टॉल करूँगा। ये रिकमेंडेड नहीं है कि आप इनको इंस्टॉल करो सारे को, क्योंकि इससे थोड़ी सी परफॉर्मेंस इफेक्ट हो सकती है आपकी, इस कारण मैं आपको बोल रहा हूँ। तो इसमें से जो ज़रूरी लगे आपको कि हाँ ये मुझे चाहिए ही, तो वो आप, आप इंस्टॉल आप फ्लैश कर लेना download करके, ठीक है। तो मुझे चाहिए इसमें से नाइट सील्ड, तो मैं इसको फ्लैश कर लूँगा बस सिंपली स्वाइप टू इंस्टॉल, ठीक है। ज़रूरी हो तभी करना है, ऐसा कोई वीडियो दिखा रहा हूँ तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको भी करना है, ज़रूरी हो तभी इसको फ्लैश करना है। इसकी सारी डिटेल्स में रहती है, अपने xda post पे डाल दूंगा तो वहाँ आप देख लेना अच्छे से जो भी है, ठीक है। अब मैं सिस्टम में बूट कर दूंगा अपने। तो ये थोड़ा सा फर्स्ट बूट में शायद आपका बूट ना हो तो सेकंड बूट में हो जाएगा। तो बस मेरा सेटअप स्क्रीन आ चुका है, तो मैं स्टार्ट पे क्लिक करूँगा अपने। अब मुझे बस सेटअप इसका कंप्लीट कर देना है और मेरा ROM फिनिश हो जाएगा। लेकिन उसके बाद भी आपको एक zip इंस्टॉल करनी है जो अल्टरनेटिव ऐप्स है जिसके अंदर, जैसे क्विक पिक है जो आपकी गैलरी का काम करेगी, और एक म्यूज़िक ऐप है सोनी म्यूज़िक जो बहुत अच्छा एप्लीकेशन है आपके चाइनीज़ realme सॉरी ओप्पो की तरफ से आता है, उससे तो बहुत अच्छा है। तो जस्ट अ सेकंड, मैंने अपने जैसा मैंने किया है वैसे ही आप भी अपना सेटअप स्क्रीन फिनिश कर देना है। तो अब मैं क्या करूँगा, इसमें पहले चेक कर लूँगा कि मेरी जो चीज़ें मैंने इंस्टॉल करी थी मिसिंग ऐप्स वगैरह तो वो आई कि नहीं। अगर नहीं आई हो तो आपको वापस रिबूट रिकवरी में बूट करना है और उन चीज़ों को फिर से इंस्टॉल कर देना है जो हुई नहीं थी, आपको ऐसा लगता है।
तो वापस सारी वो चीज़ें आ जाएंगी। तो जितनी भी सारी चीज़ें अपनी xda post में मेंशन कर दूंगा, तो वहाँ से आप देख लेना कि क्या चाहिए आपको और क्या नहीं चाहिए, तो उसके हिसाब से आप थोड़ा एडजस्ट कर लेना अपने हिसाब से, ठीक है। वापस रिकवरी में जाके वो एडिशनल जो पैकेजेस थे, एडिशनल सॉरी lite os वाले, तो वो इंस्टॉल कर लूँगा। Lite ऐप्स वाले, सॉरी कैंसिल करना है, lite ऐप्स पे आपको क्लिक करना है और इसको आपको स्वाइप टू इंस्टॉल कर देना है। तो आप देख रहे हैं ये बता रहा है कि ये कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आपको बस रिबूट कर देना है। तो रिबूट के बाद आप देख पाओगे कि आपके फ़ोन में माजिस का भी update अपना आप इंस्टॉल हो जाएगा और जितनी भी अदर्स एप्लीकेशन रहती है ज़रूरी वो भी इंस्टॉल हो जाएंगी। तो जैसा आप देख रहे हैं कि रेड ब्लिंक आ रहा है, तो उसकी भी एक रेड ब्लिंक कोई भी सॉल्व करने की मैंने एक वीडियो बना चुका हूँ, तो और उसके लिए एप्लीकेशन भी डेवलप कर चुका हूँ, तो आप उसको चेक कर लेना, उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। तो जिस सारी मेरी चीज़ आ चुकी हैं, म्यूजिक, क्विक पिक और माजिस का भी update भी चेक कर लेना कि सारे वर्क कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। और और अगर वर्क नहीं कर रहे हो तो आपको lite ऐप्स की जो zip दी है मैंने, उसको आपको एक्सट्रैक्ट कर लेना है और उसी के द्वारा आपको वहाँ से एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है। तो अगर आपको एक्सपोस्ट पसंद नहीं है और मेरा जो मैंने एप्लीकेशन डेवलप किया are to x to, आपको ऐसा लगता है कि एक्सपोस्ट आपके फ़ोन को स्लो कर रहा है, तो आप ये एक एप्लीकेशन यूज़ कर सकते हैं। इसका नाम है सिस्टम you I tuner. ये करेगा क्या, जो आपके ऊपर जो रेड ब्लिंक हो रही है तो उसको इमर्सिव मोड पर ला देगा, यानी जो थोड़ा फुल स्क्रीन पे कर देगा। तो उसमें आपको बस जाना है, यहाँ पे नीचे इमर्सिव मोड पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको स्टेटस बार है उस पर क्लिक कर देना है, जिससे आपका स्टेटस बार रहता है वो हाइड हो जाएगा। तो अब जब आप स्वाइप डाउन करेगा आप अपने स्टेटस बार को, तभी वो विजिबल होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो ये आप चाहे तो यूज़ कर सकते हो और नहीं चाहते हो तो मत करना यूज़। आप मेरी एप्लीकेशन यूज़ कर सकते हैं, are to x to application जो मैंने बहुत मेहनत से डेवलप करी है। तो बस, और जैसा इसमें दिख रहा है वैसे ही आपको एनिमेशन अपने lite os के लिए सेट कर लेना, तो आपका फ़ोन हो जाएगा बहुत फास्टर, मतलब एनिमेशन कर देगा फास्टर और कुछ ऐसे खास नहीं होगा। वैसे अलग से मैंने ऑप्टिमाइजेशन डाल दिए तो आपके फ़ोन को बहुत वैसे ही फास्टर बना देंगे। तो बस आज के लिए इतना ही। तो आपको वीडियो कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब और कर देना आपको इसको शेयर, ठीक है, जिनको ज़रूरत है। तो मिलता हूँ आपसे बाद में। See you later, take care, bye.